गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कक्षा पाँच की व्याकरण की पुस्तक का दूसरा अध्याय, जिसका नाम है वर्ण विचार। इस अध्याय में हमने कल जो पढ़ा था वो था वर्ण के विषय में। वर्ण किसे कहते हैं, वर्णमाला क्या है, अनुस्वार, अनुनासिक, विसर्ग जो कि तीनों ययुर्वाह के अंदर आते हैं, इसके विषय में जाना था। साथ ही हमने पढ़ा था संयुक्त व्यंजन, द्वित व्यंजन, और जो हमारा बाकी बचा था वो है रेफ का प्रयोग, वर्ण विच्छेद, वर्ण और चिन्ह। तो आइए अब हम अपनी शुरुआत करते हैं रेफ का प्रयोग से। तो देखिए बच्चों, जब र किसी अन्य स्वर रहित व्यंजन के साथ उच्चरित होता है, जब र किसी अन्य स्वर रहित व्यंजन के साथ उच्चरित होता है, तब हम इस प्रकार रा का प्रयोग करते हैं, जैसे आपके उदाहरण में दिया गया है कै प्लस रे इज इक्वल टू क्रा, और इससे बनने वाला शब्द है हमारा क्रम। इसी प्रकार प्रेम, साथ में प्रकाश, ये कुछ इसी प्रकार के व्यंजन हैं, शब्द हैं, जब अन्य स्वर रहित व्यंजन के साथ उच्चरित होता है। रा का प्रयोग स्वर रहित व्यंजन के साथ जब होता है तब हम रेफ रा का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार दूसरा, दूसरी कंडीशन क्या है हमारी, जब रा स्वर के बिना किसी व्यंजन से पहले हो तो व्यंजन के ऊपर लिखा जाता है। जब रा स्वर के बिना किसी व्यंजन से पहले होता है तब वो व्यंजन के ऊपर लिखा जाता है। इसे हम पदेन रा भी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, इसे पदेन रा भी कहते हैं। जैसे देखिए, का जमा र जमा म, कर्म, वे जमा र जमा ग, वर्ग। ऐसे ही वे जमा र जमा न, वर्ण। कुछ ऐसे ही वर्ण हैं जिसमें रा का जो प्रयोग है वो वर्ण के ऊपर होता है, क्योंकि वर्ण के ऊपर क्यों होता है, क्योंकि स्वर रहित व्यंजन का प्रयोग जो हुआ है वो वर्ण से पहले हुआ है। इसी प्रकार तीसरा, रा का ऋषि की मात्रा का उच्चारण। रा की ऋषि की मात्रा का जब उच्चारण होता है तो वह री की तरह होता है। जैसे हम रे पे छोटी की मात्रा लगाए री की तरह करते हैं, जैसे मृग, ग्रह, घृत, कृपा, कृपा निधान, इस तरह के शब्दों का जब रा के ऋषि की मात्रा का प्रयोग हुआ तो री की तरह हुआ। अब हमारी चौथी कंडीशन है ट व डा के साथ रा का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। आपने विराम चिन्ह में हंसपद चिन्ह देखा है। जब हमारा कोई वर्ण बीच में या शब्द लिखने से छूट जाता है तो हम एक छोटा सा उल्टा वी की तरह एक चिन्ह बनाते हैं, जिसका प्रयोग हम ट व डा के साथ रा के प्रयोग में भी करते हैं, जैसे ट्रक, ड्रम, राष्ट्र, राष्ट्रीय आदि शब्दों में। तो ये देखा हमने रेफ का प्रयोग, यानी कि रा का प्रयोग किस रूप में होता है, एक रेफ के रे प्रयोग के रूप में होता है, दूसरा पदेन के रूप में होता है, और तीसरा रा का ऋषि जो होता है वो री के रूप में होता है, और ट व डा का जो होता है वो एक छोटे से वी के रूप में होता है। इसके बाद आता है हमारा वर्ण विच्छेद।
जब हम स्वर और व्यंजन को अलग अलग करके लिखते हैं, किसी भी शब्द से जब हम स्वर और व्यंजन को अलग अलग करके लिखते हैं तो उसे कहते हैं वर्ण विच्छेद। जैसे देखिए आपकी पुस्तक में उदाहरण दिया है भारतीय। अब हमारे चार शब्द हैं इसमें भ, र, त और ये। पर जब हमने इसका विच्छेद किया तो ये चार से हमारे बन गए आठ। देखिए कैसे। भ जमा अ जमा रे जमा अ जमा त जमा ई जमा ये जमा य। जैसे भ और आ का भा, रे और आ का र, त और ई का ती और ये आ का ये। तो पूरा शब्द जो हमारा बना वो है भारतीय। इसी प्रकार विद्यार्थी वे ई से बना हमारा वी, दे या से दे, र और आ से आर, था ई से थी, विद्यार्थी। अब हमारा सच्चाई, से आ स, चे चे आ, आधा चे, पहला जो हमारा वर्ण है वो स्वर रहित है और दूसरा स्वर युक्त है, तो दोनों का मिला के बना हमारा द्वित व्यंजन। तो ये बना च आई ई, सच्चाई। तो वर्ण विच्छेद कैसे किया जाता है? जब शब्द में से व्यंजन और स्वर को अलग अलग करके लिखा जाता है तो वो वर्ण विच्छेद कहलाता है। अब है वर्ग और चिन्ह। वर्ग और चिन्ह में किस प्रकार से हम शब्दों को जोड़ते हैं, लिखते हैं, इसके बारे में जानेंगे। कई शब्दों में हम ड और ढ का प्रयोग देख सकते हैं। ड जैसे शब्द ये बड़ा, थोड़ी, पेड़, लड़ना आदि शब्द। ढ बूढ़ा, पढ़ी, डेढ़, चढ़ना आदि शब्द। निम्नलिखित दो वर्णों का उच्चारण सीखो, शब्द में प्रयोग देखो। अब देखिए हमारा ज़ और फा जो कि हमारी आगत ध्वनि है, जो हमने दूसरी भाषा से, फारसी भाषा से ली है। जब हम ज का प्रयोग करते हैं तब हम ज की ध्वनि हमारे मुंह से निकलती है, परंतु जब इसके नीचे एक छोटा सा बिंदु नुक्ता लगा देते हैं तब इसकी जो ध्वनि होती है वो ज में बदल जाती है और इसी प्रकार फ से फ में बदल जाती है। तो देखिए पहले जा से जेब्रा, मोजा, रोज़, जू। इसी प्रकार फारसी फोटो, फरीदा, सफाई, साफ। तो ये जो दोनों ध्वनि है वो हमारी ग्रहित ध्वनियाँ हैं। इसी प्रकार हमारी एक तीसरी गृहीत ध्वनि भी है जो हमने अंग्रेजी भाषा से ली है, औ की मात्रा। जैसे हम college, all, draw, mall, walk इन शब्दों में प्रयोग करते हैं डॉक्टर। औ की साउंड जिसमें हम चंद्र तो लगाते हैं पर उसमें बिंदी नहीं लगाते। ओ की मात्रा इस प्रकार लिखी जाती है कि हम चंद्र तो बनाते हैं ऊपर पर उसमें बिंदी नहीं लगाते, तो वो बन जाती है हमारी औ की आगत ध्वनि जो कि हमारी अंग्रेजी भाषा से आई है। तो बच्चों इसके बाद देखिए अब हमारा ये चैप्टर हुआ कंप्लीट, जिसमें हमने पूरी तरह से हिंदी वर्णमाला के विषय में जाना कि उसमें कितने स्वर होते हैं, कितने व्यंजन होते हैं, अतिरिक्त व्यंजन कौन से हैं और कौन कौन सी आगत ध्वनि का हमने प्रयोग अपनी हिंदी भाषा में किया है। तो अब इसका है हमारा कुछ कॉपी वर्क और कुछ बुक वर्क।
इसका जो बुक वर्क है, आज हम एक पार्ट करेंगे और जो दूसरा पार्ट है वो करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में अपनी। तो पहला पार्ट जो है हमारा वो है पेज नंबर इलेवन से शुरू होकर पेज नंबर ट्वेल्व तक ही, और जो नेक्स्ट पार्ट है वो इसका नेक्स्ट पेज है, नेक्स्ट टू पेज। तो बच्चों, आपको इस चैप्टर को एक तो अच्छे से बहुत रिवाइज़ करना है और आपने अपनी कॉपी मेंटेन कर ही ली है, साथ में आपको सेकंड कॉपी, सेकंड चैप्टर का कॉपी वर्क भी करना है। तो अब अपना बुक वर्क शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले नीचे निम्नलिखित वर्णों में विसर्ग लगाकर इनका उच्चारण करो। अब हमें विसर्ग लगानी है। हमने पढ़ा था विसर्ग का प्रयोग जब हम करते हैं तब उसकी जो आवाज़ आती है वो ह के रूप में आती है। तो हम पढ़ेंगे नह, तह, शह, मह, सह, तीनों, चारों, पांचों, इन सारे ही शब्दों के साथ जो हमने विसर्गें लगाई हैं उनकी जो ध्वनि उच्चारित करते समय, बोलते समय हमारे मुख से निकली वो ह के रूप में निकलती है। इसके बाद निम्नलिखित शब्दों में उच्चारित वर्ण पर अंक की बिंदी क्या है हमारा ये नासिक्य वर्ण, इसकी मात्रा हमें लगानी है। तो सबसे पहले रंग, मंद, शंख, नहीं, जंगल, सुंदर, संकोच, पतंग, आनंद, दिसंबर। इस तरह से हम लगाएंगे। निम्नलिखित संयुक्त व्यंजनों में से एक एक शब्द बनाइए। अब हमें संयुक्त व्यंजन है, इनसे हमें एक एक शब्द बनाना है। तो पहला है श्रमिक, सॉरी पहला है हमारा क्षमा, दूसरा श्रमिक, तीसरा नेत्र, चौथा युद्ध, पांचवा ज्ञान और ध विद्या। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा हमें द्वित व्यंजन से एक एक शब्द बनाना है। गत्ता, पक्का, लल्ला, लट्टू, बच्चा, अड्डा। उदाहरण के अनुसार बताइए निम्नलिखित वर्ण कैसे बने। अब कैसे बने इसके विषय में हमको जो रेफ रहा है उसका प्रयोग इसमें करना है। और जो दूसरे वाला क्वेश्चन उसमें हमें करना है रेफ का जब दूसरा प्रयोग जब हमारा जो स्वरहित रा है वो किससे पहले आता है, व्यंजन से पहले, तब उसका प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा वर्ण विच्छेद जिसे हमने पहले किया, इस तरह से स्वर और व्यंजन को अलग अलग करके ही हमें इसमें लिखना है। उसके बाद हमें वो बताना है कि जैसे जो हंसपद चिन्ह नीचे दिया है जिसे हम रा का प्रयोग कहते हैं, कहाँ नहीं लगेगा। तो बच्चों ये जो है छ के नीचे नहीं लगेगा। उसके बाद है कौन सा गलत है, तो हमारे चारों ही शब्द सही दिए गए हैं, चारों में ही विसर्गों का प्रयोग किया जाएगा। और नेक्स्ट है हमारा कौन सा वर्णमाला क्रम सही है, तो हमारा ग वर्णमाला जो क्रम है श, श, स, ह, ये बिल्कुल सही है। तो बच्चों आज हमने यहाँ तक किया है और नेक्स्ट जो हमारी क्लास होगी वहाँ हम इसका कॉपी वर्क और प्लस जो हमारा बुक वर्क रिमेन है वो हम पूरा करेंगे।